बारत और अफगानिस्तान T20 सिरीज का पहला मुकाबला 11 जनवरी को मोहाली में खेला गया थे इस मैच को टीम इंडिया ने शिवम दुबे के शांदार ओल राउंट प्रदरशन के दम पर 6 विकेट से जीता अब दूसरा मैच 14 जनवरी यानी रविवार को इंदौर में खेला जाना है इस मैच में टीम इंडिया की प्लेंग 11 में कई बदलाब देखने को मिल सकते हैं ऐसे में दूसरे T20 के लिए टीम इंडिया की संभावित प्लेंग 11 पर आई एक नजर डालते हैं दूसरे T20 में टीम इंडिया की प्लेंग 11 विराट कोहली की वापसी उसमें तय बताई जा रही है विराट T20 विशुकब 2022 के बाद पहली बार इस फॉर्माट में खेलेंगे वहीं पहले मैच में इंजूरी की वज़े से वो नहीं खेल पाए थे जो खिलाडी जिसका चर्चा कापी जोरोती थी वो ये शस्वी जैसवाल थे उनकी भी प्लेंग 11 में वापसी तय मानी जा रही है तिलक वर्मा और शुबंगिल को बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है इनका प्रदर्शन भी साधार अन्य बल्ले बाजू में कप्तान रोईच शर्मा, रिंकु सिंग, विकेट कीपर, जीतेश शर्मा दिख सकते हैं वहीं पहले माच में शिवम दुबे का गेंद और बल्ले से अच्छा प्रदर्शन रहा था और वो इंदौर वाले माच में भी टीम इंडिया की प्लेंग 11 में होंगे उनके साथ अक्षर पटेल भी होंगे अक्षर को पहले माच में बल्लेबाजी का मौका नहीं मिला था लेकिन गिंदवाजी उन्होंने अच्छी की थी और चार ओर में 23 रंदेकर दो विकेट जटके थे सुन्दर काफी महंगे रहे थे और वो प्लेंग 11 से बाहर हो सकते हैं दूसरे टी-20 में कप्तान रोईच चर्मा टीम इंडिया की प्लेंग 11 से स्पिनर रवी विश्नोई को भी बाहर कर सकते हैं विश्नोई ने पहले माच में तीन ओर में 35 रं लुटाने के बाद एक भी विकेट नहीं लिया था उनकी जगे कुल्दी प्यादव को मौका दिया जा सकता है वही वाशिंग्टन सुंदर की जगे आवेश खान को मौका मिल सकता है अर्शदीप और मुकेश कुमार की जगे पर करार रह सकती है यानि अगर संभावित प्लेंग 11 की बात की जाए तो रोहित शर्मा ये शस्वी जैसवाल पारी की शुरुवात करेंगे वहीं विराट कोली नमबर तीन पर खेलते नजर आएंगे चार नमबर पर जीते शर्मा पांच नमबर पर शीवाम दूबे शे नमबर पर रिंकु सिंग साथ नमबर पर अकसर पटेल आठ नमबर पर कुलदीप यादव नौ नमबर पर अर्षदीप सिंग दस नमबर पर मुकेश कुमार और ग्यारा नमबर पर आवेश खान खेरते नजर आ सकते हैं एनपी टाइम्स के रिपोर्ट